Hi guys, welcome back to our youtube channel JK jobs info. Guys आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक नई अपडेट jobs के रिगार्डिंग, और ये है jkpsc यानी कि कश्मीर एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज की jobs. और जो भी एस्पिरेंट्स काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे तो उनके लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी रहने वाली है। तो फ्रेंड्स वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, ठीक है। और अगर आपने हमारे youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करने के साथ ऑल notification को ऑन करना ना भूलें, ताकि आप आने वाली हमारी कोई भी वीडियो की अपडेट आप पा सकें। तो गाइस चलिए देख लेते हैं ऑफिशियल notification हमारे पास क्या है, क्या सोर्स रहा है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये रहा हमारे पास ऑफिशियल notification जो आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हो, jammu kashmir पर पब्लिक सर्विस कमीशन, ठीक है। तो डेट आप देख पा रहे हो यहाँ पे एट्थ ऑफ जनवरी 2021। सब्जेक्ट में देख पा रहे हो कम कंबाइंड कॉम्पिटिटिव प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन 2021। तो गाइस जो भी काफ़ी टाइम से एस्पिरेंट्स प्रिपरेशन में लगे हुए थे और वेट कर रहे थे कि काफ़ी अच्छी वैकेंसी आए, तो उनके लिए एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी रहने वाली है। फ्रेंड्स ये एक काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है हमारे jammu kashmir के जितने भी एस्पिरेंट्स हैं उन सब के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप notification में पढ़ पा रहे हो, it is for the information of all the interested candidate that the commission has received a request from the government for carrying out recruitment to various posts through the combined competitive examination 2021। तो फ्रेंड्स इसके बाद हम नीचे देख लेते हैं कि ये अभी रेकमेंड करी गई है पोस्टें और इसकी आने वाले टाइम में जो है आपको कब तक इसके ऑनलाइन फॉर्म लगेंगे और कब इसका जो है प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन होगा, आगे हम वीडियो में पूरा आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि पोस्टें कितनी रहने वाली हैं। गाइस यहाँ पे पोस्टें अगर देख लेते हैं 257, जी हाँ 257 पोस्टें रहने वाली हैं इसमें। और सबसे पहले देख लेते हैं detail, junior scale of jammu and kashmir administrative services, ठीक है। तो इसमें जो टोटल पोस्टें हैं 56 हैं, ओपन मेरिट में 28 है, आरबी में 6 हैं, एससी एसटी में एससी में 5 हैं, एसटी में 6 हैं, एएलसी आईबी में 2 पोस्टें हैं, ईडब्ल्यूएस में 5 हैं, पीएसपी में 2 हैं, एसएलसी में 2 हैं। इसी तरह से ये 56 पोस्टें हैं। और जो लोग jammu and kashmir police services में गेस्टेड पोस्टों पे जाना चाहते हैं तो टोटल पोस्ट जो है 141 रहने वाली है, ठीक है। तो इनका ब्रेकअप जो है देख लेते हैं। ओपन मेरिट में 70 है, आरबी में 14 है, एससी में 12 है, एसटी में 14 है, एएलसी में 6 है, ईडब्ल्यूएस में 14 है और इसी तरह से पीएसपी में 6 है और एसएलसी में 5 पोस्टें हैं। उसी तरह से J&K accounts services जो गेस्टेड लेवल की पोस्टें हैं, ये काफ़ी टाइम के बाद पोस्टें आई हुई हैं, ठीक है। तो इसमें जो पूरी टोटल पोस्टें हैं वो हैं गाइस 60 पोस्टें, ठीक है।
सिक्सटी पोस्ट हैं और इसमें जो ब्रेकअप है वैकेंसी का वो है ओपन मेरिट में थर्टी वन है और आरबी में सिक्स हैं, एससी में फाइव हैं, एसटी में सिक्स हैं, एएलसी में टू हैं, ईडब्ल्यूएस में सिक्स हैं और उसी तरह से पीएस में पीएसपी में टू हैं, एसएलसी में टू हैं। ठीक है गाइस, तो इसी तरह से टोटल जो वैकेंसी है वो है fifty seven, two hundred fifty seven. ठीक है गाइस, तो ये सभी ग्रेजुएट लेवल की वैकेंसी है और इसकी बेसिक क्वालिफिकेशन जो होती है ग्रेजुएट ही रहती है। ठीक है, आप सब जानते हैं जो काफ़ी लोगों में आप में से पहले भी आप लोगों ने अटैम्प्ट किया होगा। ठीक है, तो अब हम बात कर लेते हैं कि कब तक इसका जो है इसके फॉर्म कब तक लगेंगे। तो गाइज़ ये रहा आपके साथ सामने जो इन्होंने बताया हुआ है, notification invited inviting application for the preliminary examination likely to be issued in the third week of January, यानी कि थर्ड वीक ऑफ जनवरी में इसके ऑनलाइन फॉर्म आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो इसका प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन कब होगा तो ये बताया गया है लास्ट वीक ऑफ जून और फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई 2021, यानी कि आपका आपके जो ऑनलाइन फॉर्म हैं जनवरी में लग जाएंगे, उसी तरह से जुलाई या आपके जून में एग्ज़ाम होंगे। ठीक है, तो आपके पास काफ़ी टाइम मिल जाता है। ठीक है गाइज़, जो लोग भी एस्पिरेंट्स हैं कश्मीर एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के। ठीक है गाइज़, तो ये थी अपडेट। अगर वीडियो अच्छा लगा दोस्तों लाइक करें, साथ में शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। Till then bye bye, take care.